Avi Mak education में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम राष्ट्रीय खेल दिवस के बारे में बात करेंगे, जो कि उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, 29 अगस्त national sports day. इसके बारे में विस्तृत जानकारी लेते हैं। राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष 29 अगस्त को भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को, याद रखना है आपको। यह दिवस हॉकी के दिग्गज मेजर ध्यानचंद की जयंती पर मनाया जाता है। तो किनकी जयंती है? मेजर ध्यानचंद की, 29 अगस्त, जिन्हें हॉकी का जादूगर भी कहा जाता है। तो यह है मेजर ध्यानचंद, इनकी जयंती पर राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने की शुरुआत वर्ष 2012 में हुई थी। तो 2012 से national sports day यानी भारतीय खेल दिवस मनाया जाता है। पूछा जाए आपको कब से मनाया जाता है तो आपको याद रखना है 2012 से मनाया जा रहा है। यह दिन भारतीय हॉकी के निर्माण में मेजर ध्यानचंद के योगदान को मान्यता देता है और उनकी विरासत का सम्मान करता है। यह दिन भारतीयों को खेल को करियर के विकल्प के रूप में चुनने के लिए भी प्रेरित करता है और उनको शारीरिक गतिविधियों व खेल के प्रति प्रोत्साहित करने के लिए जागरूकता अभियान के रूप में भी काम करता है। तो ये दिन के ये फायदे हैं। खेल दिवस से जुड़े पुरस्कार के बारे में बात करते हैं तो राष्ट्रपति इस दिन खेल से संबंधित पुरस्कार जैसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न, अर्जुन पुरस्कार और द्रोणाचार्य पुरस्कार प्रदान करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं ध्यानचंद पुरस्कार है, अर्जुन पुरस्कार है, द्रोणाचार्य पुरस्कार है, ये सारे पुरस्कार इसी दिन दिए जाते हैं। सबसे बड़े खेल पुरस्कार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत 1991 और 1992 में की गई थी, जिसे पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता था। तो यह है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। इस पुरस्कार में एक पदक, एक प्रमाण पत्र और 25 लाख रुपए का नकद पुरस्कार शामिल है। तो जिसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार मिलता है उसे क्या-क्या मिलता है? एक पदक मिलेगा जो हम आगे देख चुके हैं फोटो में, एक प्रमाण पत्र दिया जाएगा और 25 लाख रुपए जो है उसको कैश दिए जाएंगे।
तो ये पदक आप देख सकते हैं और ये यहाँ पर मोदी जी मेजर ध्यानचंद को फूल अर्पित करते हुए दिखाई दे रहे हैं और इन्होंने ही मेजर ध्यानचंद जो खेल रत्न है इनका नामकरण किया है। मेजर ध्यानचंद एक नज़र में देखते हैं। मेजर ध्यानचंद का जन्म 29 अगस्त 1905 को प्रयागराज में हुआ था। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में हुआ था 1905 में। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेजर ध्यानचंद सिंह अगस्त 29 1905 से लेकर दिसंबर 3 1979 तक ये रहे थे। तो 3 दिसंबर 1979 को इनकी डेथ हुई थी। वे 16 वर्ष की उम्र में ब्रिटिश भारतीय सेना में एक सिपाही के रूप में शामिल हुए थे। 16 साल के थे तभी से वो सेना में चले गए थे। ध्यानचंद को अविश्वसनीय हॉकी कौशल के कारण द विजार्ड भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? The wizard. पूछा जाए द विजार्ड किसे कहा जाता है? मेजर ध्यानचंद को। यहाँ पर आप देख सकते हैं national sports day remembering the wizard of hockey. क्या लिखा है? The wizard of hockey major Dhyanchand. Dhyanchand ने वर्ष 1928, 1932 और 1936 में भारत की लगातार तीन ओलंपिक जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो तीन ओलंपिक 1928, 1932 और 1936 में तीनों में उन्होंने गोल्ड मेडल जो है वो भारत को जीतवाया था और हैट्रिक लगाई थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद, तो उनका जीवन यात्रा भी यहाँ पर दिया हुआ है। जन्म 29 अगस्त 1905 से 3 दिसंबर 1979 तक वो रहे थे। स्वर्ण पदक हैट्रिक यानी गोल्ड मेडल हैट्रिक इन्होंने लगाई थी। प्रथम स्वर्ण पदक जो है 1928 में एम्स एम्स्टर्डम में इन्होंने लगाई प्राप्त किया था प्रथम स्वर्ण। द्वितीय स्वर्ण जो है 1932 में लॉस एंजलिस में और तृतीय स्वर्ण स्वर्ण पदक जो है वो गोल्ड मेडल जो है वो 1936 में बर्लिन में इन्होंने प्राप्त किया था। और यहाँ पर आप ओलंपिक का लोगो भी देख सकते हैं और ये है मेजर ध्यानचंद। उन्होंने अपने करियर में 400 से अधिक गोल किए थे। कितने गोल किए थे? 400 से भी अधिक गोल किए थे। एक गोल करते हुए आप देख सकते हैं यहाँ पर मेजर ध्यानचंद को। आगे देखते हैं। मेजर ध्यानचंद को वर्ष 1956 में भारत के तीसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। 1956 में उन्हें पद्म भूषण जो अवार्ड है वो दिया गया था। आप यहाँ पर देख सकते हैं हॉकी के जादूगर पद्म भूषण, ये है पद्म भूषण अवार्ड इनको मिला था मेजर ध्यानचंद जी।
तीन दिसंबर 1979 को दिल्ली में उनका निधन हो गया था। कहाँ पर हुआ था? दिल्ली में। तो ये है मेजर ध्यानचंद और national sports day इनकी याद में मनाया जाता है। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब करना बाकी है तो सब्सक्राइब करें और बेल को प्रेस करें ताकि आने वाले जितने भी वीडियो है आप तुरंत ही देख पाए, आपको वेट नहीं करना पड़े। इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है, आप चैनल के नाम पे क्लिक करके वीडियोस में जाके सारे वीडियो देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां पर जुड़ जाएंगे तो वहां पर आपको daily newspaper, daily current affair, most time PDF और लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट मिलती रहेगी। Thanks for watching my video.